कैन थानी की पुलिस ने एक सातिर चोर को ग्रिफतार किया है जिसके संबन्द में कैन थाना प्रभारी ससीभूशन राय ने बताया है कि मुख्बिर की सूशना पर एक अभ्यूक्त को पीपल डाढ़ा एर फोर्स चोकिस से ग्रिफतार किया गया है जिसकी पहचान ब्रिजेस निशाद पुत्र स्वर्गे हरीलाल निशाद पीपल डाढ़ा कुडा घार थाना कैन चुनपत गुरकपूर के रूप में हुई है जिसके पास से एक बंडल विद्धुत केबल बरामत किया गया है कैन थाना प्रभारी ने बताया कि 26 अगस्त को संदीप निशाद पुत्र ओम प्रकास निवासी पीपल डाढ़ा कुडा घार द्वारा थाना कैंट गुरकपूर पर सूशना दी गई कि मेरे मकान के बगल में ब्रिजेस निसाद पुत्र स्वर्गे हरीनिशाद का घर है 26 अगस्त को रात 9 बजे अपने घर पर ब्रिजेस चोरी का केबल रखा था जि पर थाने में मुकदना पंजिकरित किया गया उसने पूछतार्ष में बताया कि वह नसे का आदी है नसा करने के लिए पैसे की और शक्ता होती है जिसके लिए वाच छोटी मोटी चोरियां करके अपने निच्ची की लट को पूरा करता है अपने जुर्म को कबूल कर माफी म मांग रहा था जिसको गिरफतार कर जील पेज दिया गया गिरफतार करने वाले पुलिस टीम में कैंट थाना प्रभारी सस्य भूशन राए एरफोर्स चोक के प्रभारी सुनिता सिंग कॉंस्टेबल राहुल यादो संदीप पास्वान शामिल रहे कर दो भी दो चुल शामिल रहे